तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का नया video. How to represent, how to represent irrational number, irrational numbers on number line. कैसे हम लोग Irrational Number को number line पे रिप्रेजेंट करते हैं। हमने पिछले वीडियो में देखा था कैसे हम लोग रेशनल नंबर को number line पे रिप्रेजेंट करते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग Irrational Number को रिप्रेजेंट करते हैं number line पे। तो यहाँ पे क्वेश्चन दो तरह से आते हैं। एक तो आपका क्वेश्चन आएगा represent root two, root three, root five, root seven, root eight, root ten, root eleven, root twelve, root thirteen, root fourteen, root fifteen, root seventeen, root eighteen, root nineteen. इस तरह से कोई भी नंबर आ सकते हैं आपके। सबका कॉन्सेप्ट एक ही है, ध्यान से देखिएगा। दूसरे तरह के जो क्वेश्चन आते हैं वो इस तरह से root three point six, root six point seven, root nine point three, मतलब कि डेसिमल के अंदर रूट, रूट के अंदर डेसिमल नंबर, इस तरह से। तो दो तरह से क्वेश्चन हमको देखना है, एक रूट में जो होल नंबर है, एक रूट के अंदर क्या है हमारा डेसिमल नंबर है। तो देखते हैं कैसे इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं number line के ऊपर। तो इसको हम लोग शुरू करने से पहले एक बात का थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, इसमें हमको एक चीज का जरूरत पड़ता है और वो है पाइथागोरस थ्योरम का। तो पाइथागोरस थ्योरम के बारे में हम लोग पहले भी जानते हैं कुछ ना कुछ बातें, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम हम लोग जानते हैं किसके अंदर होता है, तो राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर। मान लेते हैं कि हमारा एक कोई राइट एंगल ट्रायंगल है, एक ए बी सी कोई राइट एंगल ट्रायंगल है जहाँ पे बी कितना है 90 डिग्री है। हम लोग जानते हैं कि राइट एंगल ट्रायंगल में 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड होता है उसको हाइपोटेनस कहते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं एच से। हमारा एक दो बचे हुए साइड में एक परपेंडिकुलर होता है और एक बेस होता है। अगर हम इसको बेस मानते हैं तो ये सामने वाला साइड क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, और अगर इसको बेस मानते हैं तो इसके सामने वाला क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर। बेस परपेंडिकुलर इंटरचेंज हो, हो सकता है, ठीक है, पर हाइपोटेनस नहीं बदलता है। हाइपोटेनस जो होता है वो राइट एंगल ट्रायंगल का सबसे लॉन्गेस्ट साइड होता है। तो आइए देखते हैं हम लोग पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम कहता है कि हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होता है, हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होता है वो इक्वल होता है इसके परपेंडिकुलर और बेस के स्क्वायर के सम के। According to Pythagoras theorem, अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम कहता है क्या कि परपेंड सॉरी हाइपोटेनस का स्क्वायर, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल होता है किसके स्क्वायर के, तो परपेंडिकुलर के स्क्वायर के प्लस बेस के स्क्वायर के। ये कौन कहता है, पाइथागोरस थ्योरम। और इसका यूज हम लोग पहले भी क्लास में कर चुके हैं, क्लास एट में, सेवन में और सिक्स में भी हम कभी कभी इसका यूज किए थे। तो इसका ध्यान रखना है। इसका ध्यान रखने के लिए अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि हम लोग रूट टू को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं नंबर लाइन के ऊपर, तो रूट टू को रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले एक बात का ध्यान लें, हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया है रूट टू, तो टू के पहले कोई ऐसा नंबर है क्या जिसका स्क्वायर रूट हमको पता हो। तो टू के पहले नंबर होता है वन, वन का स्क्वायर रूट कितना होता है वन, तो इसको हम लिख सकते हैं रूट के अंदर वन प्लस वन। अब हमको इसको चेंज करना है स्क्वायर के फॉर्म में, इसको किस तरह से स्क्वायर के फॉर्म में चेंज कर सकते हैं, तो रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ये क्या होगा मेरा रूट टू होगा। दूसरा अगर क्वेश्चन हमसे पूछता है कि रूट थ्री को रिप्रेजेंट करें नंबर लाइन पे, तो पहले ये करना आना चाहिए। अगर यह करना आपको आता है तो आराम से हम रिप्रेजेंट कर पाएंगे। तो क्या हम इसको चेंज कर सकते हैं, रूट थ्री के पहले कोई ऐसा नंबर है थ्री के पहले जिसका स्क्वायर रूट हमको पता हो, थ्री के पहले टू, थ्री के पहले टू के पहले क्या होगा वन, तो इसको हम लिख सकते हैं वन प्लस टू। अगर हम इसको स्क्वायर के फॉर्म में चेंज करें तो वन का स्क्वायर वन ही होगा, पर हमको टू को चेंज करना है स्क्वायर के फॉर्म में, तो टू के फॉर्म को हमको स्क्वायर के फॉर्म चेंज करना है तो टू किसका स्क्वायर होता है, तो हम जानते हैं कि रूट टू का स्क्वायर टू होता है। जैसे a into a, a square, उसी तरह से root two into root two क्या हो जाएगा रूट टू का होल स्क्वायर, और रूट टू का होल स्क्वायर क्या होता है टू होता है। या फिर ये भी देख सकते हैं root two into root two root four, और रूट फोर का मतलब क्या होगा टू होगा। उसी तरह से हमको रूट फाइव को रिप्रेजेंट करना है तो रूट फाइव, तो रूट फाइव के पहले कोई ऐसा नंबर जिसका स्क्वायर रूट हमको पता हो, तो फाइव के पहले क्या नंबर आता है फोर, फोर का स्क्वायर रूट हमको पता है, तो इसको हम लिख सकते हैं four plus one. Four plus one कहने का मतलब इसको अगर स्क्वायर के फॉर्म में चेंज करें तो फोर किसका स्क्वायर है टू का, इसे लिख सकते हैं टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। इसी तरह से अगर हमारे पास सेवन आता है रूट सेवन को रिप्रेजेंट करने के लिए, तो रूट सेवन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो रूट सेवन के पहले कैसे कौन ऐसा नंबर है, तो इसके पहले भी फोर ही है, फोर प्लस थ्री। अगर इसको हम स्क्वायर के फॉर्म में लिखें तो क्या लिख सकते हैं टू का स्क्वायर प्लस थ्री, थ्री किसका स्क्वायर है, जैसे हम लोग देखें यहाँ पे कि टू किसका स्क्वायर है तो रूट टू का, उसी तरह से थ्री किसका स्क्वायर होगा रूट थ्री का स्क्वायर होगा।
अगर हमको रूट एटीन आ जाए, रूट एटीन को क्या करेंगे, तो हम लोग पहले चेक करेंगे कि रूट एटीन के पहले ऐसा कौन नंबर इसका हमको स्क्वायर पता हो। तो रूट एटीन के पहले सेवनटीन, सेवनटीन के पहले सिक्सटीन, तो हमको सिक्सटीन पता है। सिक्सटीन का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट क्या होता है, फोर होता है। इसको लिख सकते हैं सिक्सटीन प्लस टू, फिर से रूट अंडर सिक्सटीन का स्क्वायर के फॉर्म में चेंज करेंगे तो फोर का स्क्वायर प्लस टू को तो रूट टू का स्क्वायर। तो हम लोग देख रहे हैं कि कैसे हम लोग क्या करते हैं, नंबर को चेंज कर सकते हैं क्वेश्चन को। अब क्वेश्चन आता है कि बनाते कैसे हैं, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे कैसे। तो हम लोग शुरू से स्टार्ट करते हैं रूट टू से। Represent root two on number line. Number line पे किसको दिखाएं, रूट टू को। तो दिखाने के लिए सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे, एक रे ड्रॉ किए जिसका नाम हम लोग क्या लिया, ओ एक्स लिया। अब इसमें हम लोग कंपास से एक, एक यूनिट डिवाइड करेंगे, यहाँ से यहाँ नाप लेंगे और एक यूनिट कट करेंगे। उसके बाद इसका नाम ले लिए हम लोग ए, ओ ए। इसके बाद हम इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ किए। परपेंडिकुलर का मतलब यहाँ पे हम 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। कोण चाहे तो आप कंपास से बनाएं या फिर प्रोटेक्टर से बनाएं। यहाँ पे क्या किए हम लोग 90 डिग्री का एंगल बना लिए। इसके बाद हम लोगों ने ओ ए काटा था कितना यूनिट, वन यूनिट, ठीक है। जब हम यहाँ पे देख रहे थे कि रूट टू को रिप्रेजेंट कैसे कर रहे थे, तो वन प्लस वन, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, तो ये तो हमने ले लिया कितना का, वन। अगला जो हमको लेना है वो भी वन ही लेना है। तो ए से फिर से जितना हम ओ ए नापे थे, ओ ए वन, तो जितना हम ओ ए नापे थे एक यूनिट, तो सिमिलरली एक यूनिट क्या करेंगे हम यहाँ से भी ऊपर कट करेंगे एक यूनिट। जितना बड़ा ओ ए है उतना ही बड़ा मेरा क्या होगा, ओ भी काटेंगे। तो ध्यान देना वो भी हम कितना काटे, एक यूनिट काटे, यूनिट। तो ये वन और ये भी वन। अगर हम इसको यहाँ पे ज्वाइन किए तो क्या ये राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा क्या, ओ ए बी, जहाँ पे ओ पे ए पे कितना डिग्री है, 90 डिग्री, ये वन और ये वन। तो अगर इसके अंदर हम पाइथागोरस थ्योरम लगा के देखें तो हाइपोटेनस ये कितना हो जाएगा, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर टू। तो एक किसको दिखाएगा हमको, रूट टू को।
इसके बाद का जो स्टेप है वो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। हम लोग कंपास में ओ को सेंटर मान के और ओ बी को रेडियस, ओ को सेंटर और ओ बी को रेडियस नाप के एक आर्क ड्रॉ करेंगे, ठीक है। ओ को सेंटर और ओ बी को रेडियस मान के क्या करेंगे, एक आर्क ड्रॉ करेंगे। ओ आर्क इस ओ एक्स को कहीं ना कहीं काटेगा। मान लीजिए काटा है कितने के ऊपर, सी के ऊपर। मान लीजिए यहाँ से हम आर्क ड्रॉ कर रहे हैं तो पूरा का पूरा सर्कल बनेगा, इसका सेंटर क्या होगा, ओ, और रेडियस क्या होगा, ओ बी। तो ये भी तो एक तरह से रेडियस होगा। हम लोग जानते हैं कि सर्कल का सारा रेडियस इक्वल होता है। जब ए रूट टू है तो ओ से लेके सी का जो डिस्टेंस होगा वो भी कितना होगा, रूट टू। इस तरह से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं रूट टू को नंबर लाइन पे। थोड़ा स्टेप ध्यान रखिएगा, अगर आपको रूट टू बनाना आ गया तो बाकी सारा क्वेश्चन आप यूं बना सकते हैं। स्टेप फर्स्ट, सबसे पहले हम लोग क्या किए, ड्रा अ रे ओ एक्स। सबसे पहले हमने ओ एक्स रे ड्रॉ किया। दूसरा, दूसरा स्टेप में हम लोग क्या किए, take O A equal to one unit. हमने ओ ए की काटा कितने यूनिट का, एक यूनिट का। थर्ड स्टेप में हम लोग क्या किए, at A draw a perpendicular line. हमने क्या किया, ए के ऊपर परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया। उसके बाद चौथा बार हमने क्या काम किया, चौथे बार हमने क्या किया कि, कि cut A B equal to O A equal to one unit. जितना हमारा ओ ए था उतना ही कट किसको किए, ए बी को कट किए, ठीक है। स्टेप फाइव में हमने क्या किया, taking O as centre, O को सेंटर मान के एंड ओ बी रेडियस, और ओ बी को रेडियस मान के draw an arc which intersect O X at C. हमने एक आर्क ड्रॉ किया जो ओ एक्स को इंटरसेक्ट करता है सी के ऊपर।
अब यहाँ से हमारा जो ओसी जो होगा वो रिप्रेजेंट करेगा, ओसी रिप्रेजेंट रूट टू, ठीक है, या बोल सकते हैं हम लोग ओसी बराबर रूट टू। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं रूट टू को। बस आपको रूट टू को ध्यान में रखना है कि रूट टू हम लोग क्या कर सकते हैं, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। अगर हमारे पास क्वेश्चन आता है कि represent root three on number line, root three को कैसे नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखेंगे रूट थ्री को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो पहले बोले थे कि इसको हमको चेक करना है कि इसके पहले कौन सा परफेक्ट स्क्वायर मेरा कोई नंबर है। रूट थ्री को देखें तो रूट थ्री के पहले हमारा वन आता है, जिसका हमको स्क्वायर रूट पता है वन, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। रूट थ्री को लिखे थे कि हम लोग क्या वन प्लस टू, और इसको स्क्वायर के फॉर्म में चेंज किए थे तो वन का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा आता है मेरा वन का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर, मतलब अगर हमको रूट थ्री अगर रिप्रेजेंट करना है तो सबसे पहले क्या रिप्रेजेंट करेंगे, रूट टू को। तो हम लोग ने अभी देखा था कि रूट टू को कैसे रिप्रेजेंट किए थे, तो इसको थोड़ा जल्दी देखेंगे ध्यान से। सबसे पहले हम लोग क्या किया, एक लाइन ड्रॉ किया, एक रे ड्रॉ किया ओ एक्स, इसको एक यूनिट काटा ओ ए, और इसके ऊपर परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किए ए बी। उसके बाद जितना ओ ए था उतना ही बड़ा क्या किए थे हम लोग, ओ बी काटे थे, ओ बी काटे थे। ओ बी काटने के बाद इसको जब हम मिलाए थे तो ये हमारा वन यूनिट और ये वन यूनिट, और ये हमको क्या रिप्रेजेंट किया था, रूट टू। रूट टू को में हमको कितना और चाहिए, हमको एक यूनिट और चाहिए। तो हम बी पे, बी पे क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे, एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। बी पे क्या किया हम लोग, एक परपेंडिकुलर लाइन बनाए। तो बी पे परपेंडिकुलर लाइन बनाने के बाद इसको हम लोग भी क्या करेंगे, एक यूनिट काटेंगे। जितना ओ ए काटे थे उतना ही ओ बी और उतना ही क्या काटेंगे, बी सी। अब हम यहाँ पे इसको क्या करेंगे, मिलाएँगे। तो ध्यान दीजिएगा ये जो हमारा जो लाइन है वो रूट टू है, और ये जो हम जो बी सी काटे हैं वो कितना काटे हैं, वन यूनिट। तो रूट टू और वन, तो रूट टू का स्क्वायर वन का स्क्वायर है, किसको बताएगा, रूट थ्री का। मतलब हमारे कहने का मतलब जो हमारा जो ओ सी जो होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, रूट थ्री को। फिर से वही काम रूट टू के लिए क्या किए थे, ओ को सेंटर लिए थे और ओ बी को रेडियस एक आर्क ड्रॉ किए थे। सिमिलरली रूट थ्री के लिए भी वही काम करेंगे, ओ को लेंगे सेंटर और ओ सी रेडियस, और ओ सी रेडियस के बाद क्या करेंगे हम लोग नीचे आर्क बनाएँगे, ओ से सी से क्या करेंगे, एक आर्क बनाएँगे। तो जो आर्क इस ओ एक्स को कहीं ना कहीं काटेगा, जो ना एक्स को कहीं ना कहीं काटेगा। मान लीजिए कहाँ काटता है, डी पे, इसलिए हमारा जो ओ डी जो होगा वही रिप्रेजेंट करेगा किसको, √3 को। और स्टेप आप उसी तरह से लिखिएगा जिस तरह से हमने किसको लिखे हैं, √2 का लिखे हैं। तो इस तरह से ओ डी बराबर √3। अगर हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है represent root seven on number line, अगर हमारे पास क्वेश्चन आता है कि रिप्रेजेंट कीजिए किसको, √7 को नंबर लाइन पे, तो वही बात ध्यान रखेंगे, 7 से पहले कोई ऐसा नंबर है क्या जिसका स्क्वायर रूट हमको पता हो, तो 7 से पहले 6 5 4, 4 ऐसा नंबर है जिसका स्क्वायर रूट हमको पता होता है। तो हम लोग 7 को लिख सकते हैं √7 को इस तरह से, रूट के अंदर 4 प्लस 3, और 4 को हम लिख सकते हैं अगर इसको स्क्वायर के फॉर्म में लिखना चाहें तो ये मेरा 2 का स्क्वायर प्लस √3 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर 4, √3 का स्क्वायर 3, 4 3 7। तो अगर हम देखें इन दोनों में नंबर, इन दोनों में दोनों में से बड़ा होल नंबर कौन है, तो हमारा 2 है। तो सबसे पहले जब हम इसका नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करने जाएंगे तो इससे पहले जब हमने √2 को रिप्रेजेंट किया था, √3 को रिप्रेजेंट किया था, तो हमने सबसे पहले ओ ए काटा था 1 यूनिट का, पर इस वाले क्वेश्चन में हम लोग ओ ए कितना काटेंगे, तो 2 यूनिट का। अगर इसमें कोई 4 रहता तो 4 यूनिट का, 5 रहता तो 5 यूनिट का। तो अगर हमको √7 को रिप्रेजेंट करना है तो सबसे पहले एक रे ड्रॉ किए ओ एक्स, इसमें हम लोग क्या करते हैं, इक्वल यूनिट लेते हैं, ये हमारा एक यूनिट और ये हमारा दूसरा यूनिट। मेरा यहाँ पे 2 का स्क्वायर प्लस √3 का स्क्वायर, इसलिए हमने कहाँ लिया है, 2 यूनिट लिया है। तो यहाँ से यहाँ कितना है मेरा, 2 यूनिट वो है। फिर से वही स्टेप जो हम लोग पहले करते आए हैं, यहाँ पे क्या करेंगे, परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग कंपास के मदद से या फिर प्रोटेक्टर की मदद से नब-, 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। फिर हमको इसमें एक यूनिट कट करना है, कितना, तो 1 यूनिट का। तो जैसे हमने ओ ए जितना काटा था उसका हाफ, मतलब 1 यूनिट यहाँ से अगर काटते हैं तो ये हमारा का पूरा का पूरा 2 यूनिट और ये पूरा का पूरा 1 यूनिट। तो अगर हम ओ और इस ए बी, बी को मिलाते हैं तो 2 और 1, 2 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर 4 और 1 का स्क्वायर 1। तो ये लाइन जो होगा और हम मेरा रिप्रेजेंट करेगा √5 को। तो यहाँ से ये भी क्वेश्चन बन जाता है कि अगर हम √5 को रिप्रेजेंट करना चाहें, √5 को नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो √5 को हमने देखा, इसको लिख सकते हैं रूट के अंदर 4 प्लस 1, 4 को स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं क्या, 2 का स्क्वायर प्लस 1।
टू का स्क्वायर फोर और वन फाइव। तो हमने पूरा का पूरा जो डिस्टेंस लिया है ओ है वो है कितने यूनिट का, दो यूनिट का, और हमने परपेंडिकुलर काटा एक यूनिट का। तो टू का स्क्वायर फोर और वन फाइव, तो ये जो लाइन जो होगा मेरा वो रिप्रेजेंट करेगा किसको, √5 को। अगर आपके क्वेश्चन में आता है कि √5 को number line पर रिप्रेजेंट करें तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। इसके बाद का स्टेप आपको पता है, जिसे हम लोग लोगों ने √2 के लिए किया था। अगर हमको √2 को रिप्रेजेंट करना था तो ओ को सेंटर, बी को रेडी, बी को ओ को सेंटर और ओ बी को रेडियस मान के आर खींचे थे। अगर हमको √3 को रिप्रेजेंट करना था तो ओ को सेंटर और ओ सी को ओ सी को रेडियस लेके हम लोग आर्क ड्रॉ किए थे। पर यहाँ पे अगर हमको √5 को ड्रॉ करना होगा तो ओ को सेंटर और बी को ओ बी को रेडियस लेके आर्क ड्रॉ करेंगे। पर हमको रिप्रेजेंट करना है √7 को। तो जैसे √3 के लिए हम √2 में परपेंडिकुलर खींचे थे, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वही काम करेंगे। यहाँ पे हम यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, ठीक है। और इसको भी कट करें कितने यूनिट का, एक यूनिट का। तो ये हमारा √5 और ये भी कितना यूनिट, वन यूनिट। √5 का स्क्वायर फाइव और वन का वन, तो फाइव और वन सिक्स। अगर हम इसको ओ से इसको ज्वाइन कर दें सी को, तो मेरा ओ सी क्या रिप्रेजेंट करेगा, √6 को। अगर हमको √6 को रिप्रेजेंट करना होता तो हमारा क्वेश्चन यहीं पे खत्म हो जाता। यहीं से हम लोग ओ को सेंटर, ओ सी को रेडियस मान के क्या करते हैं, आर्क ड्रॉ करते हैं। तो मेरा ओ सी रिप्रेजेंट करता है किसको, √6 को। पर हमको रिप्रेजेंट करना है √7, तो √7 के लिए हम लोग यहाँ पे एक परपेंडिकुलर और खींचेंगे। यहाँ पे हमने फिर से क्या किया, 90 डिग्री का एंगल बनाया। 90 डिग्री का एंगल बनाने के बाद फिर से हम लोग कितना यूनिट काटेंगे, इसको एक यूनिट काटेंगे। बार बार हम एक यूनिट काट रहे हैं, एक यूनिट, एक यूनिट, और यहाँ भी कितना यूनिट काटे हम लोग, एक यूनिट। अब ओ से क्या करेंगे हम लोग, इसको ज्वाइन करेंगे ओडी को। फिर से वही काम, हम ओडी क्या बताएगा हमको, √7 बताएगा। कैसे, ये √6 है, यहाँ पे 90 डिग्री हमने बनाया है और ये वन यूनिट, तो √6 का स्क्वायर सिक्स और वन का स्क्वायर वन, तो सिक्स और वन रूट के अंदर कितना मिलेगा हमको, सेवन मिलेगा। अब उसी प्रकार से ओ को सेंटर और ओडी को रेडियस लेके हम लोग फिर क्या करेंगे, फिर एक आर्क ड्रॉ करेंगे। वो आर्क जो हम ड्रॉ करेंगे वो फिर से क्या करेगा, हमारे उस रे को कहीं ना कहीं काटेगा। मान लीजिए कि ई पे काट रहा है तो हमारा ओ ई क्या रिप्रेजेंट करेगा, ओ ई रिप्रेजेंट करेगा √7 को। तो हमने देखा कैसे हम लोग irrationalnumber को रूट में जो होल नंबर है उनको रिप्रेजेंट कर पाते हैं number line पे।
उस तरह से अगर हमारे पास क्वेश्चन आता है कि रिप्रेजेंट कीजिए रूट टेन को, तो रूट टेन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखेंगे रूट टेन के पहले कोई होल नंबर है क्या, सॉरी वैसा नंबर जिसका हमको स्क्वायर रूट पता हो, तो टेन के पहले नाइन, नाइन का स्क्वायर रूट हमको पता होता है, तो रूट टेन को हम लिख सकते हैं कि नाइन प्लस वन। अगर हम इसको स्क्वायर के फॉर्म में चेंज करना चाहें तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। तो जैसे हमने रूट सेवन के लिए इस्तेमाल किया था फोर प्लस थ्री टू का स्क्वायर, यहाँ पे जब टू का स्क्वायर आया था तो हमने दो यूनिट का रे खींचा था, पर हमको जब रूट टेन रिप्रेजेंट करना है तो इसमें हम स्क्वायर लेते हैं तीन का। तो सबसे पहला जब हम रे खींचेंगे ओ एक्स, तो इसमें हम तीन यूनिट डिवाइड करेंगे, एक यूनिट, दो यूनिट और एक तीन यूनिट। तो हमारा ओ ए कितना होगा, तीन यूनिट का होगा। अब तीन यूनिट के बाद हमको कितना प्लस चाहिए, एक प्लस चाहिए, तो हम यहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करने के बाद इसको एक यूनिट काटेंगे और फिर से ओ के क्या करेंगे, इसको हम मिला देना है ओ और बी को। फिर से वही काम, ओ को सेंटर और बी को रेडियस मान के क्या करेंगे, एक आर्क खींचेंगे। ओ आर क्या करेगा, इस एक्स को कहीं ना कहीं काटेगा, मान लीजिए कहाँ काट रहा है, सी पे, तो हमारा ओ सी जो होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, रिप्रेजेंट करेगा रूट टेन को। ठीक है, अब आगे हम लोग देखते हैं कि अगर हमारे पास क्वेश्चन रूट के अंदर डेसिमल में आते हैं तो हम लोग इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हमको क्वेश्चन आया represent, represent root under six point seven on number line, represent कीजिए कि root six point seven number line पे, तो हम लोग कैसे इसका इस्तेमाल करेंगे, कैसे इसको हम लोग बनाएँगे। तो जैसे हम लोग रूट के लिए कुछ स्टेप देखा था, हम लोग इसमें भी क्या करेंगे, कुछ स्टेप का ध्यान रखेंगे। तो जैसे जैसे हम क्वेश्चन बनाएँगे उस तरह से स्टेप बोलते जाएँगे, बाद में हम आपको लिखवाएँगे भी। तो सबसे पहला जो हमारा स्टेप है, क्वेश्चन में हमको जो भी दिया हुआ रहेगा, रूट सिक्स पॉइंट सेवन दिया हुआ रहे, रूट नाइन पॉइंट थ्री दिया हुआ रहे, रूट फाइव पॉइंट फोर दिया हुआ रहे, रूट थ्री पॉइंट फोर दिया हुआ रहे, कुछ भी दिया हुआ रहे, सबसे पहले जितना हमारा रूट के अंदर क्वेश्चन है उतने यूनिट का लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे उतने ही यूनिट का। हमने ए बी ड्रॉ किया सिक्स पॉइंट सेवन यूनिट का। स्टेप देखिएगा, साथ साथ स्टेप भी देखते चलेंगे। Draw a line segment A B of six point seven unit का। आप तो ये स्केल से नाप के बना सकते हैं सिक्स पॉइंट सेवन यूनिट का। उसके बाद स्टेप टू तो जो हमारा होगा, प्रोड्यूस करेंगे, प्रोड्यूस ए बी वन यूनिट। हम इस ए बी को एक यूनिट बढ़ाएंगे, यहाँ से यहाँ तक मेरा सिक्स पॉइंट सेवन था, इसको हम लोग एक यूनिट बढ़ाएंगे। एक यूनिट मतलब ये बी से इसको हम कहाँ तक ले गए, सी तक ले गए। सी हमारा कितना यूनिट होगा, एक यूनिट होगा। तो यहाँ से यहाँ मेरा सिक्स पॉइंट सेवन था, तो यहाँ से यहाँ तक पूरा मेरा कितना हो जाएगा, सेवन पॉइंट सेवन यूनिट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम इसको एक यूनिट बढ़ा रहे हैं, इसको एक यूनिट बढ़ाएं, ए बी को एक यूनिट बढ़ाएं तो सिक्स पॉइंट सेवन से सेवन पॉइंट सेवन हुआ, ये हमारा एक यूनिट है बी सी। इसके बाद का जो स्टेप है, स्टेप थर्ड, हम लोग ड्रा करेंगे perpendicular bisector, perpendicular bisector of AC. AC का हम लोग परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करने का मतलब हमको एसी का मिड पॉइंट पता करना है कि एसी का मिड पॉइंट कहाँ होगा, और मिड पॉइंट पता करने के लिए हम जानते हैं हम लोग परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का इस्तेमाल करते हैं। आपको पता होगा कि हम लोग किसी भी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे खींचते हैं। मान लीजिए कि अगर हमको इस लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचना है तो क्या करते हैं, कंपास हम यहाँ रखते हैं, इसका जो रेडियस होता है कंपास का, इस लाइन का आधा से ज्यादा लेके एक बार ऊपर आर्क बनाते हैं, एक बार नीचे आर्क बनाते हैं, फिर इस एंड से एक बार ऊपर आर्क बनाते हैं, एक बार नीचे आर्क बनाते हैं। जहाँ फिर दोनों आर्क को जब मिलाते हैं तो जहाँ पे पॉइंट आता है वही मेरा क्या होता है, मिड पॉइंट होता है। तो इसको हम भी इसी तरह से करेंगे, हम लोग ए को सेंटर मान के एक आर्क ऊपर खींचेंगे और एक आर्क नीचे खींचेंगे, फिर सी को सेंटर लेके एक आर्क ऊपर खींचेंगे और एक आर्क नीचे खींचेंगे, खींचेंगे, फिर इसको ज्वाइन करेंगे। जैसे हम इसको ज्वाइन करेंगे तो हमारा इसका मिड पॉइंट मिल जाएगा। ठीक है, स्टेप फोर, मान लीजिए ये हमको कहाँ पे इंटरसेक्ट किया, ओ के ऊपर। Taking O as centre and O A radius, draw a semi circle. इसके बाद ओ को सेंटर लेके ओ ए को रेडियस लेके हम लोग क्या करते हैं, एक सेमी सर्कल ड्रॉ करते हैं। स्टेप फाइव, पांचवें स्टेप हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो बी था ए बी सिक्स पॉइंट सेवन, बी के ऊपर हम लोग परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे, बी के ऊपर परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे जो इस सेमी सर्किल को कहीं ना कहीं काटेगा। ड्रा, इसको हम थोड़ा नाम लिख देते हैं A B C D, draw B D perpendicular A C. हम लोग ने क्या किया, बी डी परपेंडिकुलर डाला ए सी के ऊपर।
Step 6, taking B as centre. अब क्या करना है, बी को सेंटर लेना है and B D radius, B को सेंटर और बी डी को रेडियस लेके हम लोग एक आर्क ड्रॉ करेंगे। बी को सेंटर और बी डी को रेडियस लेके एक आर्क ड्रॉ किए, ठीक है। वो हमारे एसी के प्रोड्यूस पार्ट पे कहीं ना कहीं क्या कर देगा, उसको इंटरसेक्ट करेगा। Taking B as centre, B D radius, draw an arc which intersect produce part of AC. जो एसी के प्रोड्यूस पार्ट पे कहीं ना कहीं क्या करता है, काटता है। मान लीजिए हमको काट रहा है ई पे, ठीक है। Now taking B as origin, अगर हम बी को ओरिजिन मान लेते हैं, देन हमारा जो बी होगा वो रिप्रेजेंट करेगा रूट सिक्स पॉइंट सेवन को। यहाँ हमने देखा कैसे हम लोग क्या कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं रूट सिक्स पॉइंट सेवन को नंबर लाइन के ऊपर, ठीक है। अब क्वेश्चन में आपके पास कुछ भी रहे, 9.3, 9.5, आप सबको इस स्टेप को ध्यान में रखना है। उसके बाद आगे आप क्या कर सकते हैं, अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और आता है, क्वेश्चन क्या बोलते हैं।